इस बार का देशेहरा महराश्ट की सियासत के लिहाद से बेहत खास रहा मुंबई में उधर ठाकरे गुट और एकनाच शिंदे गुट ने अलग-अलग रैली की जहां शिवाजी पार्क में उधर ठाकरे गुट ने हुंकार भरी तो बीकेसी मैदान में एकनाच शिंदे गुट की जन सभा हुई दशेरा रैली में दोनों गुटके नेताओं ने एक दूसरे पर तीखे प्रहार किये हुथव ठाकरे ने जहां एक नाच्छिंदे को धोखे बाज बताया तो धर्ज़र जवाब मिला कि शिव सेना कोई ठाकरे परिवार की प्राइवेट लिमिटेड कमपनी नहीं है सीम एक नाच्छिंदे ने उधर ठाकरे पर हमला बोलते हुए कहा कि शिव सेना उन शिव सेनिकों की है जिन्होंने खून पसीने एक करके से बनाया है तुम जैसे लोगों की यह पार्टी नहीं है जो अपने फायदे के लिए से बेच देते हैं गर्व से कहो हम हिंदू हैं मैं मुख्य मंत्री बनने के बाद भी शिव सेना का एक साधारन सा कारे करता हूँ गद्दारी तो 2019 में हुई थी जब बाला साहब के विचारों के साथ समझोता करके कॉंग्रेस के साथ गटबंधन करके सरकार बनाई गई थी वहीं शिवाजी पार्क में आयोजेत दशेरा रैली में एक नच्चेंदे पर हमला बोलते हुए उद्धव ठाकरे नी उनकी तुलना रावन से करती ठाकरे ने कहा कटपा को जनता माफ नहीं करने वाली जब मैं सरजरी गले अस्पताल में था तब इन धोखे बाजों ने गद्धारी की लेकिन उन्हें याद नहीं रहता कि मैं सर्फ उद्धव ठाकरे नहीं हूँ बलकि उद्धव बाला साहिब ठाकरे हूँ पुसायचा मंटलतरी पुस्तायणार नहीं गद्धार वाईट एका गोश्टी चो अट्टानी संतापई एका गोश्टी चाहे तो कि जेवा मी माजा सस्त्रक्रेस आखे होस्पिटल मरे होतो मी बोल्लू नहीं तुम चाशी माजी बोटसुरा हालत नहोती शरीर पूरुण पणे निश्चल पढ़ला होतो टाविले लाएगा जान्चा होती मी जवाब दरी दिले होती ते कटापपा ओ कटापपा मन्जी जे कट करना रे आपते कटापपा कोनी केली गद्धारी तुम्हे केली गद्धारी आमें गद्दार नाइं तुम्हीं गद्दारात अड़े मनों जनतेने थरवलें गद्दाराना साध्देची की बासाइबांचा शिले दाराना साध्देची पुना आप ले समुर यह उस चखनार नहीं पंट्यान कोणाल कलपन नहीं किया उद्धाव ठाक्रे नहीं उद्धाव बाड़ा सही ठाक्रे आए हलाकि ठाक्रे के इस बात का चवाब देते हुए शिंदे ने कहा वो मुझे कटपा कहते हैं हलाकि कटपा का भी एक सम्मान और अस्तर था वो उनकी तरह दोहरे चरित्र का वैक्ती नहीं था इसरैली के दोरान उद्धाव ठाक्रे के भाई जैदे उठाक्रे शिंदे गुट का समर्थन करने पहुँचे थे इसके बाद शिंदे गुट के नेता राम कधम ने उद्धाव ठाक्रे पर निशाना साथते हुए ये भी कहा कि जो लोग अपने परिवार के लोगों को जोड़ कर नहीं रख सके वे पार्टी क्या जोड़ कर रख पाएंगे कॉंग्रेस की भारत जोड़ो यात्रा पहली बार शामिल हुई सोनिया गांधी जाने क्या है माइने राहुल गांधी भारत जोड़ो यात्रा पर है आज बेटे राहुल गांधी की भारत जोड़ो यात्रा में कॉंग्रेस की अंतरी मध्यक्ष सोनिया गांधी भी शामिल हुई साथ सितंबर को ये यात्रा कन्या कुमारी से शुरू हो गई थी शुकरवार को यात्रा गुंडेल पेट से करनाटक में प्रवेश हुई मांधिया से सोनिया गांधी ने आज यात्रा में एंट्री ली है बता दे की कॉंग्रेस की भारत जोड़ो यात्रा लगातार चर्चा में है राहुल गांधी अपनी इस यात्रा के दौरान लोगों से लगातार मिल रही है वही BJP इस यात्रा को लेकर कॉंग्रेस पर लगातार हमलावर हो रही है इसे बीच आज सोनिया गांधी इस यात्रा में शामिल होकर इस यात्रा को नया मोड दे रही है उनके साथ इन दिनों कॉंग्रेस पार्टी अध्यक्षपत का चुनाव लड़ने को लेकर सुर्खियों में रहे मलिका अरजुन खड़गे भी शामिल हुए ऐसे में राहुल की इस यात्रा को बुस्टर डोस मिल गया है सड़क पर कॉंग्रेस की अंतरी मध्यक्ष के इस पैदल मार्च से पार्टी को नई ताकत मिली है लंबे समय बाद सोनिया का इस तरह से पार्टी के भारत जोड़ो यात्रा से जुड़ना नए संकेत दे रहा है ऐसा लग रहा है मानो जैसे कॉंग्रेस ये बताना चाहती है कि उसका मिजाज अब बदल चुका है वो अब पूरी तरह से जनता से और उनके मुद्दों से जमीनी स्तर पर जुड़ने में कोई कसर नहीं छोड़ेगी कॉंग्रेस के कारिगरता अपने अध्यक्ष के भारत जोड़ो पद्यात्रा में शामिल होने पर उनके साथ पद्यात्रा करने को लेकर काफी उत्साही दिखे बता दे की कॉंग्रेस की भारत जोड़ो यात्रा केरल के बाद करनाटक में चल रही है दशेहरा की वजह से भारत जोडो यात्रा को दो दिन का विराम दिया गया था आज एक बार फिर नए जोश के साथ इस यात्रा को राहुल गांधी ने शुरू किया तो बेटे का साथ देने सोनिया गांधी भी आज मैदान में उतर गई इससे पहले स्वास्त कारणों से सोनिया गांधी पार्टी के प्रचार कारक्रमों से दूरी बनाए हुए थी ऐसे में अब सोनिया गांधी के शामिल होने से कारकरताओं का उत्सा बढ़ना लाजमी है वही राहुल गांधी को यात्रा में एक मजबूत हाथ भी मिला है सोनिया गांधी की मौझूदगी से कॉंग्रेस भारत जोडो यात्रा के संदेश को जादा प्रभावी ढंग से लोगों के बीच पहुचा पाएगी गौर्तलब है कि करनाटक से सोनिया गांधी का गहरा नाता है कहा जाता है कि जब कभी गांधी परिवार पर राजनितिक संकट आया है तब दक्षिर भारत ने उसे मुश्किल से बाहर निकाला है दिवंगत प्रधारमंत्री इंद्रा गांधी ने भी दक्षिर भारत की सीटों से लोकसभा चुनाव लड़ा था वहीं जिस तरह से पिछले दिनों राहुल गांधी ने बारिश में भीगते हुए भारत जोडो यात्रा के दौरान जन्ता को संबोधित किया और वो चर्चा में बन गए ऐसे में कॉंग्रेस इस मौके को कैश कर सकती है इस वज़ह से इस यात्रा को लेकर कॉंग्रेस कोई कोर कसर नहीं छोड़ना चाहती है करनाटक के मैसूर में भारत जोडो यात्रा के दौरान राहुल गांधी ने तेज बारिश के बीच जन्सभा को संबोधित किया था गांधी जयन्दी के मौके पर जब पूरे दिन की यात्रा के बाद राहुल गांधी संबोधित करने के लिए मंच की तरफ बढ़े तो बारिश होने लगी इस मौके पर राहुल ने बारिश रुकने का इंतजार नहीं किया उन्होंने भीगते हुए भाशन जारी रखा इसक देखते रहिए आपका अपना चैनल फोकस हिंदुस्तान और अपने कमेंट्स जरूर भेजें ताके हम फिर से हाजर होंगे एक नई ख़बर के साथ जलपाई गुडी में जलतांडव सैलाब ने ली लोगों की जान देखते ही देखते बह गए लोग पूरे देश में बीते दिन दशैरी की दूम रही इस दोरान लोगों ने विजय दश्मी के मौके पर पूजा अर्चना की लेकिन पस्चिम बंगाल से एक बड़ी खबर है जलपाई गुडी के जिला माल बाजार के माल नदी में दुरगा की प्रतिमाओ के विसर्जन के दौरान अचानक बाड़ा गई जिसमें साथ लोगों की डूबने से जान चली गई और कई लापता हैं ये सैलाब इतना भेंकर था कि वहां मौजूद लोगों की सासे अटक गई एक के बाद एक लोग बहते रहे गटना के वक्त सैक्डों की संख्या में लोग माल नदी के तटपर विसर्जन के लिए आये थे अचानक बाड़ा आई और कई लोग बह गई देखिए मौके का ये वीडियो लोग बाद पर शेखिए मौके का ये जचानक बाद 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 देखिए हैं ये दर्दनाक मन्जर देखकर हर किसी का दिल सहम जाएगा वीडियो में साफ देखा जा सकता है कि कैसे लोग सैलाब में बह गए रात नौ बजे कई लोग माल नदी के किनारे जमा हुए थे लेकिन अचानक आई बाड में ये कई सारे लोग बह गए प्रशासन ने वहाँ मूर्तियों का विसर्जन तुरंत रोग दिया लगबग 40 लोगो को बचाया गया जलपाई गोडी की डी एम मोमिता गोदरा ने का कि स्थानिय लोग वहाँ देवी दुरगा की मूर्तियों का विसर्जन करने के लिए जमा हुए थे अचाना काई बाड में लोग बह गए, साथ शव बरामद हो चुके हैं जबकि 50 लोगों को सुरक्षित निकाला खोज और बचाव अभियान जारी है, NDRF, SDRF, पुलिस और इस्थानिय प्रशासन बचाव कार्रे में लगा हुआ है तो महीं इस घटना पर प्रधान मंत्री नरेंद्र मोधी ने दुख जताया, उन्होंने अपने प्रेयजनों को खोने वालों के प्रती अपनी सवेदनाय व्यक्त की तो महीं CM ममता बैनर जी ने भी घटना पर शोग जतात हुए, घटना का संग्यान लिया और अधिकारियों को जरूरी दिछा निर्देश दिये कर दो झाल